Hello friends, welcome to morning coffee with prdfact. तो आज हम बात करेंगे day wait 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 wait, let me take it. Okay, आज हम बात करेंगे डे 21 के, ठीक है। तो डे 21 का जो फर्स्ट वर्ड है हमारा वो है बिहाइंड। ये क्या है? प्रिपोजिशन भी है, एडवर्ब भी है। बिहाइंड माने होता है फ्रेंड्स पीछे। क्या होता है? पीछे, ठीक है फ्रेंड्स, ये होता है पीछे, वेरी नॉर्मल, ठीक है। फिर बात करते हैं बव, जो बव है ये क्या? बिलीव। बिलीव होता है विश्वास करना, ठीक है, विश्वास करना यानी कि ट्रस्ट करना, ठीक। बात करेंगे वेल। वेल भी क्या है? नाउन है, जिसका मनी मीनिंग जो होता है वो होती है आपकी घंटी, घंटी, ठीक है, ठीक। कोई अलर्ट के लिए जो हमारी घंटी होती है, जैसे यूट्यूब में हमारा क्या रहती है, बेल आइकॉन रहे, तो आप भी बेल आइकॉन को प्रेस कर दें। किसके लिए? आगे की वीडियोस के नोटिफिकेशन को पाने के लिए, ठीक है। सब्सक्राइब, ये सब जो वो बेल कह रहे हैं ना, वो घंटी, वो उसी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये बेल, ये क्या है? नाउन है, ठीक है। बात करते हैं बिलोंग की, जो कि एक वर्ब है। बिलोंग का मतलब होता है संबंध, संबंधित, संबंध, सॉरी संबंधित, यस संबंधित, ठीक है, रिलेटेड, रिलेटेड कह सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये होता है बिलोंग। और बिलो एडवर्ब ही है, प्रीपोजिशन है। बिलो का मतलब होता है नीचे, क्या होता है? नीचे, बिलो, ठीक है फ्रेंड्स, किसी चीज के नीचे उसको बोलते हैं बिलो, ठीक। बेल्ट हो गई। बेल्ट देखो, बेल्ट क्या होती है? एक रेंज जो है उसको भी हम बेल्ट कहते हैं। कई इसके मीनिंग होते हैं। एक ये बेल्ट होती है जो हम पहनते हैं, किसके लिए? एक अपने ड्रेस को फिट रखने के लिए, ठीक है, वो भी बेल्ट ही है। और एक बेल्ट होती है कोई भी एक रिलीज रीजन है, ठीक है, उसकी लोकेशन है, उसकी जो बाहर की जो वो है बॉर्डर, उसे भी हम बेल्ट कहते हैं, ठीक है। और बीनीथ फ्रेंड्स, इसका मतलब भी क्या होता है? नीचे। बीनीथ इसका मतलब ही नीचे होता है। सपोज यहाँ पे आ, फ्लोर्स है, ठीक है, तो बीनीथ कौन सा होता है? इस फ्लोर के नीचे, वो बीनीथ, ठीक है, इस फ्लोर के नीचे ये क्या बीनीथ है इसके, ठीक है, इसे कहते हैं बीनीथ। फिर बात करेंगे बेनिफिट, जो कि नाउन है, जिसका मतलब होता है लाभदायक। क्या होता है? लाभदायक, ठीक है, ठीक है, लाभदायक या फ्रूटफुल कह सकते हैं, फ्रूटफुल कह सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और बात करेंगे बिसाइड, ठीक है, बिसाइड एडवर्ब भी है, प्रीपोजिशन में। देखो बिसाइड किस केस में यूज कर सकते हैं आप, जैसे आप यहाँ सपोज आप यहाँ पे हो, तो ये अगर कोई बंदा आपके बगल में खड़ा है तो इसको बगल में, बगल में, ठीक है, ये क्या है? बिसाइड है, बगल में, ठीक। बट यहाँ पे देख रहे हो एस लगा हुआ बिसाइड्स, ये प्रीपोजिशन है, इसका मतलब बगल में नहीं है फ्रेंड्स, इसका मतलब होता है अलावा। क्या होता है? अलावा, यानी कि एक्सेप्ट, ये वाला, ठीक है, ठीक है, जैसे आप कहते हो कि आपने कहा कि आई लाइक, ठीक है, I like mango, mango besides other fruits, ठीक है, तो आप फ्रूट्स नहीं, सॉरी फ्रूट, ठीक है, अदर फ्रूट। आप इसका मतलब आप कह रहे हो कि मैं, मुझे, अ, आम भी पसंद है दूसरे फलों के अलावा, ठीक है, तो इसका मतलब होता है अलावा यानी कि एक्सेप्ट। अब बात करेंगे चैलेंजिंग vocabulary की, जिसमें फर्स्ट वर्ड है कोर्स। क्या है फ्रेंड्स? फर्स्ट वर्ड हमारा है वो है कोर्स, जिसका जो मीनिंग होता है, इसका मतलब होता है मजबूर करना। क्या होता है? मजबूर करना, यानी कि फोर्स समवन, फोर्स समवन या समबडी टू डू समथिंग, ठीक है, टू डू समथिंग, यानी कि किसी को मजबूर करना या बेवश करना किसी काम को या किसी भी चीज़ को करवाने के लिए, उसको बोलते हैं हम कोर्स, ठीक है। यानी कि देखो कोर्स को कैसे याद रखोगे, फोर्स से, किससे? फोर्स से, फोर्स कोर्स, ठीक है, ऐसे इसको याद रख सकते हो। बात करेंगे कॉग्नेट की। कॉग्नेट का मतलब होता है एक जाति का, एक जाति का, एक जाति का, यानी कि एक ही नस्ल का, यानी कि सिमिलर। क्या होगा? सिमिलर, ठीक है, सिमिलर या रिलेटेड कह सकते हो, रिलेटेड कह सकते हो, मतलब जिसमें क्या होगा, आ, सेम सेम नेचर होगा जिसका, ठीक है, उसको कहते हैं हम क्या? कॉग्नेट। कॉग्नेट यानी कि मिलता जुलता, ठीक है फ्रेंड्स, मिलता जुलता। जैसे नेचर होता है, भाई बहन क्या होते हैं वो मिलते जुलते या इस तरह से, तो उसका क्या मतलब होता है? उसका कॉग्नेट ही तो है। कॉग्नेट का मतलब होता है कोई एक जैसा, जैसा ये वैसा ये, ठीक है, इस टाइप से। बात करेंगे कॉन्फ्लेग्रेशन, ठीक है, कॉन्फ्लैग्रेशन। कॉन्फ्लैग्रेशन होती है फ्रेंड्स भीषण आग, ठीक है। इसको, इस वर्ड को आप तब यूज कर सकते हैं जब क्या हो कि कोई देखो fire, when fire destroys, when fire destroys, ठीक है, लार्ज लैंड और बिल्डिंग्स, ठीक है, उस केस में जब आग लग जाए और वो आग बहुत सारे एरिया को या बहुत सारी बिल्डिंग को क्या कर रही हो, ख़त्म कर रही हो, नष्ट कर रही हो, मतलब भीषण आग, बहुत भयंकर वाली आग, उसको आप फायर ना कहें, ठीक है। फायर तो सिर्फ क्या होती है, आग होती है, ठीक है, बट अगर उस टाइप का आपको यूज़ करना है वर्ड तो ये बेस्ट वर्ड होगा क्या, कॉन्फ्लैग्रेशन, ठीक है फ्रेंड्स, भीषण आग। बात करेंगे नेक्स्ट वर्ड की जो है स्मग। इसका मतलब होता है आत्म, आत्मसंतुष्ट, संतुष्टि।
आत्मसंतुष्टि मतलब मतलब सेल्फ सेटिस्फैक्शन, सेल्फ सेटिस्फैक्शन, ठीक है फ्रेंड्स, सेल्फ सेटिस्फैक्शन। और आप एक और एक इसके लिए एक दूसरा वर्ड मैं बता दूं आपको, याद रखना, कॉम्प्लीसेंट, कॉम्प्लीसेंट। क्या फ्रेंड्स? कॉम्प्लीसेंट, कॉम्प्लीसेंट, कॉम्प्लीसेंट भी क्या होती है? आत्मसंतुष्टि, ठीक है, आत्मसंतुष्टि, ठीक है। अब बात करेंगे लास्ट वर्ड की जो है स्नियर। और स्नियर का मतलब होता है जब देखो, जब कोई बात करते हैं दो पर्सन, तो आपने नोटिस किया होगा एक क्या करता है, कभी मजाक मजाक के लिए मोकरी कर रहा हो, ठीक है, मोकरी, मोकरी मतलब होता है फ्रेंड्स मजाक करना, ठीक है, मोकरी, या आप इसको कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, डेरिसन, क्या कह सकते हैं, मैं आपको स्पेलिंग बता दूं, डेरी, डेरिसन, डेरिसन, ठीक है, डेरिसन, डेरिसन भी इसका मीनिंग है, मॉकरी इसका मीनिंग है, ठीक है। तो इसका मतलब होता है मजाक, मजाक में, जैसे कोई मजाक करके हंसता है ना, स्माइल करता है मजाक में, ठीक है, स्माइल करना in mockery way, in derision way, ठीक है, यहाँ हंसते हंसते मजाक करना, उसको कहते हैं स्नियर, ठीक है फ्रेंड्स। इसी के साथ आज की वोकैब हम यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वोकैब में, ठीक है फ्रेंड्स, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वोकैब में। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक कर लें और शेयर करें, please please please. Okay, thank you so much.